हाय फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप किसी भी अपने एंड्रॉयड mobile को जो है फॉर्मेट कर सकते हो, यानी कि फैक्ट्री रीसेट या फिर कह सकते हो यहाँ पे जो है रीसेट। तो किसी भी mobile को आप कैसे कर सकते हो बिल्कुल आसानी से इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। आपके पास चाहे से यहाँ पे जो है सैमसंग का, रेडमी का, वीवो का, ओप्पो का, रियलमी का, नार्जो का, या फिर आपके पास वीवो, वन प्लस, कोई सा भी फ़ोन हो, बस इस वीडियो को देख के आप अपने mobile को यहाँ पर जो है फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो, यानी कि आप किसी भी अपने mobile को जो है रीसेट कर सकते हो। बिल्कुल आसान तरीका बताऊँगा। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको अपनी mobile की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। आप mobile की सेटिंग्स को ओपन करने के बाद सबसे ऊपर आपको देखने को मिलेगा सर्च बार का ऑप्शंस। आप आपको क्या करना होगा, सिंपल है, आपको जो यहाँ पे ये जो सर्च बार देखने को मिल रहा है ना, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद जो है ना, यहाँ पर आपका सर्च बार ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको लिखना होगा सिंपली रीसेट। अब देखो यहाँ पर आपको रीसेट लिखना है। अब रीसेट लिखने के बाद आपके सामने बहुत सारी यहाँ पे जो है सेटिंग्स देखने को मिलेगी। आपको क्या करना होगा, जो यहाँ पर आपको रीसेट फ़ोन का एक ऑप्शन मिलेगा या फिर यहाँ पे इरेज ऑल डाटा के नाम से इस तरीके से ऑप्शंस देखने को मिलेगा। तो सिंपल आप सबसे पहले यहाँ पे रीसेट फ़ोन के ऑप्शंस पे क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको जो जितने भी सारी सेटिंग्स होती है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पे देखो आपको तीन ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। एक होता है नेटवर्क रीसेट और दूसरा होता है रीसेट ऑल सेटिंग्स। अगर आपको अपने mobile को पूरा रीसेट करना है, पूरा mobile को फैक्ट्री रीसेट करना है, तो आपको क्या करना होगा, सिंपली फ्रेंड्स आप सभी को यहाँ पर ये जो इरेज ऑल डाटा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आप क्लिक करने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पे अपना mobile का जो लॉक है आपको यहाँ पे दे देना चाहिए, जो आपका mobile का लॉक है। यहाँ पे मैं दे देता हूँ अपने mobile का लॉक। तो यहाँ पे देख सकते हो जैसे यहाँ पे मैंने अपने mobile का लॉक दे दिया, उसके बाद नीचे आपको एक, एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। और रही बात ये ये सेटिंग करने से पहले जितना भी आपका mobile का डाटा है, like photos, videos, mobile number, जितना भी आपका mobile का डाटा है सबसे पहले उसको बैकअप कर लेना है एक दूसरे mobile में, उसके बाद ये सेटिंग करना है, ठीक है। उसके बाद इरेज ऑल डाटा के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब इरेज ऑल डाटा के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद ये फिर से आपको पूछेगा इरेज ऑल डाटा, यहाँ पर आपको कर देना है। अब जैसे ही करोगे तो फ्रेंड्स देख सकते हो आपका mobile जो ये ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा और थोड़ी देर बाद यानी कि दो तीन मिनट के बाद ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। इससे आपका पूरा mobile Reset हो जाएगा, मतलब आपके इससे पूरा mobile फॉर्मेट हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे मेरा mobile अभी यहाँ पे रीसेट हो रहा है, यानी कि फॉर्मेट हो रहा है, यानी कि फैक्ट्री रीसेट हो रहा है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट करते हैं। अब जैसे यहाँ पे ये फैक्ट्री रीसेट हो जाएगा, यहाँ पे देखो इस तरीके से आपका ये हो जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, कोई भी बटन को भी प्रेस नहीं करना है। सिंपल अपने फ़ोन को ऐसे यहाँ पे आपको कुछ मिनट्स के लिए, फ्यू मिनट्स के लिए, लगभग आपको तीन से चार मिनट के लिए ऐसे फ़ोन को छोड़ देना है। ये ऑटोमेटिक आपका रीसेट हो जाएगा और उसके बाद mobile आपका चालू हो जाएगा। Thanks for watching the video.